Welcome to Civil Services Study, welcome back. UPPSC की Test Series चल रही है। देखिए फाइनल रिजल्ट आया था अभी UPPSC का 2018 का, और 2019 के मेंस का एडमिट कार्ड आ गया है, और 2020 का जो प्रीलिम्स है, प्रारंभिक परीक्षा PCS की, वो 11 अक्टूबर को है। 10 दिन पहले एडमिट कार्ड आ जाएगा आप लोगों का, 1 अक्टूबर तक आ जाएगा। तो प्रैक्टिस करते रहिएगा। अगला टेस्ट लगाते हैं, टेस्ट नंबर 233। इंपॉर्टेंट होंगे प्रश्न, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है इसमें, एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है। और फोकस करेंगे इसमें आधुनिक भारत का इतिहास, Modern History के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, 2 सेकंड का टाइम मिलेगा सोचना कि आंसर क्या होगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 पर आ जाइए। प्रांतों में उत्तरदायी शासन की स्थापना के लिए द्वैध शासन की शुरुआत हुई थी। अठारह सौ बयानवे का भारतीय परिषद अधिनियम, 1909 का मार्ले मिंटो, 1919 का भारत सरकार, या फिर 1935 का भारत सरकार अधिनियम। बताइए। प्रांतों में द्वैध शासन, प्रांतों में द्वैध शासन, 1919 का भारत शासन अधिनियम, ऑप्शन नंबर सी। तो 1919 के भारत शासन अधिनियम के द्वारा प्रांतों में उत्तरदायी सरकार की स्थापना के लिए द्वैध शासन की शुरुआत हुई। दोहरी शासन प्रणाली के तहत प्रांतीय सरकार को अधिक अधिकार दिए गए। क्या बोला जाता है इसको? 1919 का अधिनियम को मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म, और 1919 को क्या बोला जाता है? मार्ले मिंटो। दूसरा प्रश्न है, भारत सरकार अधिनियम 1919 से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर, और बताना है कि इनमें से कौन सा एक गलत है। पहला स्टेटमेंट है, इसे मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम के नाम से जाना जाता है। देखिए अभी तो बताया, यहीं एलिमिनेट हो गया, आंसर मिल गया अपना। इसको मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म के नाम से जाना जाता है। 1919 को मार्ले मिंटो के नाम से जाना जाता है। बाकी के जो इसमें प्रावधान थे, इस अधिनियम में वित्त, कानून और व्यवस्था आरक्षित घोषित करके गवर्नर के प्रत्यक्ष नियंत्रण में रखे गए। इस अधिनियम में गवर्नर जनरल और उसकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल पर विधानमंडल का कोई नियंत्रण नहीं था। तो तीनों के तीनों तो गलत सही हो नहीं सकते, क्योंकि पहला गलत हो गया ना। तो भारत सरकार अधिनियम 1919 को मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है। 1919 के मोंटेग्यू ब्रिटिश सरकार के भारत मंत्री थे और लॉर्ड चेम्सफोर्ड भारत के वायसराय थे। 1919 में मोंटेग्यू जो थे वो ब्रिटिश सरकार के भारत मंत्री थे और लॉर्ड चेम्सफोर्ड कौन थे? भारत के वायसराय 1919 में, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। सुरेंद्र नाथ बनर्जी के नेतृत्व में इंडियन लिबरल एसोसिएशन की स्थापना की गई। आपको बताना है कि इस संगठन की स्थापना किस घटनाक्रम से संबंधित है। 1919 का जलियांवाला बाग हत्याकांड, चंपारण सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन या फिर मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के प्रस्ताव से।
देखिए, सुरेंद्रनाथ बनर्जी के नेतृत्व में इंडियन लिबरल एसोसिएशन की स्थापना की गई। इस संगठन की स्थापना जो आधारित है, जो संबंधित है, मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के प्रस्ताव से संबंधित है। डी है इसका आंसर। तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी के नेतृत्व में कांग्रेस के कुछ वयोवृद्ध नेता ब्रिटिश सरकार के प्रस्ताव को स्वीकार करने के पक्ष में थे। उन्होंने कांग्रेस सरकार, उन्होंने कांग्रेस को छोड़कर लिबरल, इंडियन लिबरल एसोसिएशन की स्थापना की। ये लोग उदारवादी कहे गए, उदारवादी कहे गए तथा भारत की राजनीति में आगे चलकर इनकी बहुत नगण्य भूमिका रही। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, इनमें से कौन सा कथन रोलेट एक्ट से संबंधित है? क्या था रोलेट एक्ट? क्या इसके द्वारा प्रेस की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगाया गया, या फिर इस एक्ट के द्वारा भारतीय सैनिकों को मांडले जेल में स्थानांतरित कर दिया गया, या फिर इस एक्ट के द्वारा लोगों की धार्मिक स्वतंत्रता को सीमित किया गया, या फिर इस एक्ट के द्वारा ब्रिटिश सरकार किसी भी भारतीय को बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद कर सकती थी? बिल्कुल यही है, इसको काला कानून कहा गया रोलेट एक्ट को। तो ब्रिटिश सरकार ने स्वयं को ऐसी भयानक शक्तियों से लैस करने का फैसला कर लिया जो विधि के शासन के बिल्कुल प्रतिकूल जाती थी, ताकि 1919 के सरकारी सुधारों से संतुष्ट न होने वाले राष्ट्रवादियों को कुचल सकें वो लोग। मार्च 1919 में केंद्रीय विधान परिषद में भारतीय सदस्यों के विरोध के बावजूद रोलेट एक्ट लाया गया। इस कानून में सरकार को अधिकार प्राप्त था कि वह किसी भी भारतीय को, किसी भी भारतीय को बिना अदालत के मुकदमा चलाए जेल में बंद कर सकती थी और दंड दे सकती थी। बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील का कानून था ये। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। गांधी जी ने सत्याग्रह का अपना पहला बड़ा प्रयोग, इंपॉर्टेंट है प्रश्न, निम्नलिखित में से कहाँ किया था? गांधी जी जब साउथ अफ्रीका से भारत आए थे, अठारह सौ तिरानवे में गए थे वो, जब भारत आए थे लौटकर वापस, तो उन्होंने सबसे पहले भारत में बिहार के चंपारण में 1917 में अपना सत्याग्रह का जो है प्रयोग किया था पहली बार। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, खेड़ा में नहीं, डांडी नमक में नहीं, अहमदाबाद मिल मालिकों के लिए नहीं, ऑप्शन नंबर ए। देखिए ऑप्शन नंबर ए है, प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है यहाँ पर, यहाँ ए होना चाहिए, ए। तो गांधी जी ने सत्याग्रह का अपना पहला बड़ा प्रयोग बिहार के चंपारण जिले में 1917 में किया। यहाँ नील के खेतों में काम करने वाले किसानों पर यूरोपीय निहले बहुत अधिक अत्याचार करते थे। गांधी जी के संघर्ष के कारण अंततः किसान जिन समस्याओं से पीड़ित थे उनमें कमी हुई। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। बीसवीं सदी के बिहार के नील किसानों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, चंपारण के नील किसानों को अपनी ज़मीन के तीन बटे बीस भाग पर नील की खेती करनी पड़ती थी। तीन बटे बीस है, एक बटे तीन है। दूसरा स्टेटमेंट है, ब्रिटिश सरकार ने नील किसानों की समस्या की जांच करने हेतु समिति बनाई जिसके सदस्य गांधी जी भी थे।
बिल्कुल तीन बटे बीस भाग ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर, उपरोक्त सभी। तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी हो जाएगा उपरोक्त सभी, उपरोक्त दोनों। तो बिहार के चंपारण जिले के नील उत्पादक किसानों पर यूरोपीय निहले बहुत अधिक अत्याचार करते थे। किसानों को अपनी ज़मीन के कम से कम तीन बटे बीस भाग पर नील की खेती करनी पड़ती थी तथा निहलों द्वारा तय दामों पर बेचना पड़ता था। 1917 में गांधी जी, नाम याद रखिए, बोलते जा रहे हैं, गांधी जी बाबू राजेंद्र प्रसाद, जे बी कृपलानी और महादेव देसाई के साथ चंपारण पहुँचे। और देखिए किसानों के हालात की विस्तृत जांच प्रणाली, हाँ सॉरी, किसानों के हालात की विस्तृत जांच पड़ताल करने लगे और अंततः सरकार ने मजबूर होकर एक जांच समिति बनाई जिसके एक सदस्य गांधी जी भी थे। ठीक है, 1917 में जो गांधी जी थे, राजेंद्र प्रसाद, जे बी कृपलानी और महादेव देसाई के साथ चंपारण पहुँचे और किसानों के हालात की उन्होंने विस्तृत जांच पड़ताल करने की और अंततः सरकार ने क्या किया, मजबूर होकर एक जांच समिति बनाई जिसके एक सदस्य गांधी जी भी थे। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। गांधी जी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? गांधी जी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। गए कब थे? अठारह सौ तिरानवे में। करेक्ट है पहला स्टेटमेंट। जब गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे उनकी आयु छियालीस वर्ष थी। देखिए इस तरह के बड़े ऊटपटांग प्रश्न होते हैं और ये ऊटपटांग पूछ लिए जाते हैं और PCS तक के एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। थोड़ा इंपॉर्टेंट है, जीएस में थोड़ा डीप जा रहा है, तो याद रखिएगा जब गांधी जी साउथ अफ्रीका से लौटे थे तो छियालीस वर्ष के थे वो। करेक्ट है दूसरा स्टेटमेंट भी। तो दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है, पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, तो ये तो हो नहीं सकता इसका आंसर, ना ये हो सकता, या तो डी होगा या फिर ये होगा, वन टू थ्री। आगे देखते हैं। गांधी जी ने 1916 में अहमदाबाद के पास साबरमती आश्रम की स्थापना की भारत आकर। बिल्कुल की थी, 1916 में की थी। अफ्रीका से वापस आने के पश्चात गांधी जी ने पहला सफल सत्याग्रह खेड़ा में शुरू किया। ये गलत है, चंपारण में किया था ना 1917 में, खेड़ा अठारह में किया था। गलत है तीसरा वाला, चौथा वाला स्टेटमेंट, तो एलिमिनेट कर दीजिए जहाँ जहाँ चार है वो नहीं होगा। इस, इससे पूरा स्टेटमेंट कट जाता और आपको आंसर मिल जाता। क्या आंसर मिलता? वन टू थ्री, एक दो तीन। तो देखिए चौथा कथन असत्य है। गांधी जी द्वारा दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात भारत में आरंभ किया गया प्रथम सफल सत्याग्रह बिहार के चंपारण डिस्ट्रिक्ट में था। कब था? 1917 का। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। खेड़ा सत्याग्रह के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करना। पहला स्टेटमेंट है, यह सत्याग्रह गांधी जी ने महाराष्ट्र के अकाल पीड़ित किसानों के पक्ष में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध चलाया था। दूसरा स्टेटमेंट है, इस सत्याग्रह के दौरान ही सरदार वल्लभ भाई पटेल गांधी जी के अनुयायी बने। बताइए कौन सा सही है? खेड़ा सत्याग्रह गांधी जी ने महाराष्ट्र के अकाल पीड़ित किसानों के पक्ष में चलाया था। देखिए, महाराष्ट्र के अकाल पीड़ित किसानों के पक्ष में चलाया था क्या? करेक्ट है पहला स्टेटमेंट, गलत है। पहला वाला गलत है, दूसरा सही है केवल। देखिए 1918 में गुजरात के खेड़ा ज़िले के किसानों की फसल जो है वो चौपट हो गई, किंतु सरकार ने, कौन सी सरकार ने? ब्रिटिश सरकार ने लगान छोड़ने से एकदम इनकार कर दिया और पूरा लगान वसूल करने पर उतर गई अंग्रेजी सरकार, ब्रिटिश सरकार। गांधी जी ने किसानों का साथ दिया और आह्वान किया कि जब तक लगान में छूट नहीं मिलती किसान लगान देना बंद कर दें। जब यह खबर मिली कि सरकार ने केवल उन्हीं किसानों से लगान वसूलने के आदेश दिए हैं जो लगान देने में सक्षम है, उसके बाद यह संघर्ष वापस ले लिया गया। दूसरा वाला स्टेटमेंट सही है। सरदार वल्लभ भाई पटेल उन्हीं अनेक नौजवानों में से एक थे जो खेड़ा के किसान संघर्ष के दौरान गांधी जी के अनुयायी बने। तो पहला वाला स्टेटमेंट गलत है, महाराष्ट्र के अकाल पीड़ितों से संबंधित नहीं था ये, बल्कि किससे था? गुजरात के खेड़ा किसानों से, जिनकी फसल चौपट हो गई थी और अंग्रेज क्या कर रहे थे, तब भी उतारू थे कि पूरा लगान दो, पूरा लगान दो। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, सन 1918 में गांधी जी ने अहमदाबाद में मजदूरों की हड़ताल को बल देने के लिए आमरण अनशन किया। रोलेट एक्ट के विरोध के दौरान गांधी जी तटस्थ रहे। तटस्थ रहे मतलब मतलब उन पर कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा। देखिए गलत है दूसरा स्टेटमेंट, ऐसा तो हो नहीं सकता कि गांधी जी तटस्थ रहें। बुरा लगा था उनको बहुत। केवल दूसरा, केवल पहला वाला करेक्ट है, दूसरा वाला गलत है। तो देखिए दूसरा कथन असत्य है, क्योंकि दूसरे राष्ट्रवादियों की तरह गांधी जी को भी रोलेट एक्ट कानून से बहुत धक्का लगा और फरवरी 1919 में उन्होंने एक सत्याग्रह सभा बनाई जिसके सदस्यों ने इस कानून का पालन ना करने तथा गिरफ्तारी और जेल जाने का सामना करने की शपथ ली। और पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट है, क्योंकि 1918 में गांधी जी ने अहमदाबाद में मजदूरों और मिल मालिकों के एक विवाद में हस्तक्षेप किया। गांधी जी ने मजदूरों की मजदूरी में 35 प्रतिशत वृद्धि की मांग करने की और इसके लिए हड़ताल पर जाने की राय दी। मजदूरों के हड़ताल को जारी रखने के संकल्प को बल देने के लिए उन्होंने आमरण अनशन किया। उनके अनशन ने मिल मालिकों पर दबाव डाला और वे नरम पड़कर 35 प्रतिशत मजदूरी बढ़ाने पर राजी हो गए। बैक टू बैक मदद करना है गांधी जी। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। तेरह अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाला बाग में लोग किस कारण मौजूद थे, किस कारण एकत्र हुए थे, क्या कर रहे थे वो? क्या वो वैशाखी का त्यौहार मना रहे थे, क्या वो गदर पार्टी का समर्थन कर रहे थे, या वो गांधी जी और लाला लाजपत राय की गिरफ्तारी का विरोध कर रहे थे? इन तीनों में से कुछ नहीं कर रहे थे। वो तो डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी का विरोध कर रहे थे। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर।
तो पंजाब में अमृतसर के जलियांवाला बाग में तेरह अप्रैल 1919 को एक निहत्थी भीड़ अपने लोकप्रिय नेता डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी का विरोध करने के लिए एकत्रित हुई। जलियांवाला बाग बहुत बड़ा बाग था, मगर इसमें से निकलने का केवल एक ही रास्ता था। अमृतसर के फौजी कमांडर जनरल डायर ने अपने सैनिकों को भीड़ पर गोली बरसाने का हुक्म दे दिया और वे तब तक गोली बरसाते रहे जब तक कि गोलियाँ ख़त्म नहीं हो गईं। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। 1919 के जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किस विख्यात व्यक्ति ने सरकार, ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई अपनी नाइट की उपाधि लौटा दी थी? किसने लौटाई थी? इंपॉर्टेंट है प्रश्न। रविंद्रनाथ टैगोर ने लौटाई थी। बी है इसका आंसर। तो जलियांवाला बाग नरसंहार के विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई नाइट की उपाधि लौटा दी थी और जनता के कष्टों का वर्णन करते हुए उन्होंने घोषणा की कि वह क्या घोषणा की? वह समय आ गया है जब सम्मान के प्रतीक अपमान अपने बेमेल संदर्भ में हमारी शर्म को उजागर करते हैं और मैं, जहाँ तक मेरा सवाल है, सभी विशिष्ट उपाधियों से रहित होकर अपने उन देशवासियों के साथ खड़ा होना चाहता हूँ जो अपनी तथा कथित शुद्धता को सहन करने के लिए बाध्य हो सकते हैं। ऐसा कहा था टैगोर जी ने। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किनके द्वारा खिलाफत कमेटी का गठन किया गया? मोहम्मद अली, सैयद अहमद खान, मौलाना आज़ाद या सरदार पटेल, बताइए। किनके द्वारा खिलाफत कमेटी का गठन किया गया? मोहम्मद अली है और है इसमें मौलाना आज़ाद, सैयद अहमद खान नहीं है, सरदार पटेल नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी एक दो तीन, एक और तीन। तो देखिए, मोहम्मद अली, कोमा शौकत अली, मौलाना आज़ाद, हकीम अजमल खान और एक नाम और है हसरत मोहानी के नेतृत्व में खिलाफत कमेटी का गठन किया गया और देशव्यापी आंदोलन छेड़ा गया। ये नाम याद रख लेना, मोहम्मद अली, शौकत अली, मौलाना आज़ाद और हकीम अजलम अजमल खान और हसरत मोहानी। तेरहवें प्रश्न पर आ जाइए, खिलाफत आंदोलन के मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन से थे? पहला स्टेटमेंट है, मुसलमानों के बीच राष्ट्रवादी प्रवृत्ति का प्रसार करना। दूसरा है, मुसलमानों को आधुनिक शिक्षा तथा ज्ञान विज्ञान से जोड़ना। कांग्रेस की राष्ट्रवादी विचारधारा के खिलाफ मुस्लिम लोगों को खड़ा करना, तुर्की साम्राज्य की रक्षा करना और खलीफा के सम्मान की पुनर्स्थापना करना। देखिए, खिलाफत आंदोलन का उद्देश्य यह बिल्कुल भी नहीं था कि मुसलमानों को आधुनिक शिक्षा तथा ज्ञान विज्ञान से जोड़ना। गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। कांग्रेस की राष्ट्रवादी विचारधारा के खिलाफ मुस्लिम लोगों को खड़ा करना भी नहीं था। था तो क्या मुसलमानों के बीच राष्ट्रवादी प्रवृत्ति का प्रसार करना और तुर्की साम्राज्य की रक्षा करना और खलीफा के सम्मान की पुनर्स्थापना करना। तो केवल एक और चार सही है, इनको याद रखना दो पॉइंटों को। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। इनमें से किसने खिलाफत आंदोलन के संबंध में कहा था कि हिंदुओं और मुसलमानों में एकता स्थापित करने का ऐसा अवसर आगे सौ वर्षों तक नहीं मिलेगा? किसने कहा था ऐसा? भीमराव अंबेडकर, मोहम्मद अली जिन्ना, चितरंजन दास या फिर अपने गांधी जी? देखिए, ये महात्मा गांधी ने ही कहा था, इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए। तो गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन को हिंदू और मुसलमानों में एकता स्थापित करने का ऐसा अवसर जाना जो कि अगले सौ वर्षों तक नहीं मिलेगा। गांधी जी ने 1920 के आरंभ में घोषणा की कि खिलाफत का प्रश्न संवैधानिक सुधारों तथा पंजाब के अत्याचारों से अधिक महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, अंतिम प्रश्न है पंद्रहवा। निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित करना है। Modern History में बहुत पूछा जाता है, चाहे वो UPSC का एग्ज़ाम हो या फिर उत्तर प्रदेश PCS का, कालानुक्रम पूछा ही जाता है एक प्रश्न। तो चलिए इन कालानुक्रम सजाइए। कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन, चंपारण सत्याग्रह, जलियांवाला बाग हत्याकांड, खेड़ा सत्याग्रह। देखिए, लखनऊ अधिवेशन हुआ था 1916 में, चंपारण 1917 का है, जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 का है और खेड़ा सत्याग्रह कब का है? 1918 का। तो लगा दीजिए, क्या हो जाएगा इसका? एक दो चार तीन, एक दो चार तीन, मतलब पहला 1916, 1917 और चार में 1918 और जलियांवाला बाग तेरह अप्रैल 1919। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. तो देखिए, कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन 1916 जब नरम दल गरम दल एक हो गए थे दोनों। चंपारण सत्याग्रह 1917, गांधी जी साउथ अफ्रीका से आए थे 1916 में और सबसे पहले बिहार के चंपारण ज़िले में चंपारण सत्याग्रह में उन्होंने हिस्सा लिया। और पहला सत्याग्रह यही था भारत में उनका। खेड़ा सत्याग्रह उन्नीस सौ अट्ठ उन्नीस सौ अठारह का और जलियांवाला वाला हत्याकांड कब का है? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। तो इस तरह से पूछा जाता है कालानुक्रम। ये तो काफ़ी आसान था एक तरह से देखा जाए तो, प्रैक्टिस कर लीजिएगा। चलिए, धन्यवाद।